हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Tayari Success ke में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे बक्सर के युद्ध के परिणाम। दोस्तों, बक्सर के युद्ध के कारण हम लोग इससे पहले वीडियो में देखे हैं। अगर वो वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन में जा कर के उसका लिंक से आप वीडियो देख सकते हैं और वो हमारे प्लेलिस्ट में भी अवेलेबल है। दोस्तों, बक्सर युद्ध के जो परिणाम है वो एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, स्पेशली ये आपका 4th semester history honours C C nine paper का इम्पोर्टेंट प्रश्न है, तो आप पूरा ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछेगा, ठीक है। तो दोस्तों, बक्सर युद्ध के परिणामों को देखते हैं। बक्सर युद्ध के परिणाम, इस युद्ध के परिणाम अत्यंत ही महत्वपूर्ण था, यानी ये जो ये जो परिणाम था इस युद्ध का, ये बहुत ही ज़्यादा भयानक था और महत्वपूर्ण भी था तथा स्थायी सिद्ध हुआ, यानी बहुत ही ज़्यादा टिकाऊ सिद्ध हुआ। बक्सर के युद्ध ने पलासी के निर्णय पर पक्की मोहर लगा दी, यानी जो पलासी का युद्ध लड़ा गया था जिस उद्देश्य से, ये बक्सर के युद्ध से उसको एकदम सुनिश्चित हो गया, निश्चित हो गया। और बक्सर का युद्ध तो आप सभी जानते हैं और पलासी का युद्ध भी आप लोग पहले ही पढ़े हैं कि किस उद्देश्य से किया गया था। अंग्रेजों का बंगाल पर अधिकार चाहिए था, ठीक है। उन लोगों को राजनीति, उन लोग को जो व्यापारिक स्वतंत्रता था उनको चाहिए था और किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप पसंद नहीं था अंग्रेजों को। और अंग्रेज ऐसा चाहते थे कि उनको ऐसे राज, मतलब बंगाल में ऐसे शासन करे राजा जो उनका कठपुतली शासक हो, है ना। इसीलिए वो लोग दो गो युद्ध किया था, पहला पलासी का युद्ध, दूसरा बक्सर का युद्ध। बंगा-, बंगाल में अंग्रेजों, अंग्रेजों सत्ता की स्थापना का कार्य इस युद्ध ने पूरा किया, यानी बंगाल पे जो सत्ता का जो ये था, लड़ाई था, वो इसके बाद से एकदम पूरा सुनिश्चित हो गया। अब बंगाल में कोई ऐसा बचा नहीं था जो सत्ता के लिए अंग्रेजों से लड़ाई करता, ठीक है। बंगाल की गद्दी पर ऐसे नवाब आया जो अंग्रेजों की कठपुतली ही था। साथ ही साथ अवध के नवाब और मुगल साम्राज्य की पराजय ने अंग्रेजों को उत्तर भारत की सर्वश्रेष्ठ शक्ति के रूप में प्रतिष्ठित कर दिया। यानी दोस्तों, आप लोग सभी जानते हैं कि बक्सर का जो युद्ध हुआ था वो मीर कासिम, बंगाल, ए, मीर कासिम और अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल शासक शाह आलम द्वितीय, ये तीनों ने मिलकर के अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ा था, ठीक है। लेकिन ये तीनों का जो ग्रुप था फिर भी वो अंग्रेजों से हार जाते हैं। उसके बाद क्या हुआ, जब ये हार गए तो ये जो मुगल साम्राज्य थे और मुगल सम्राट और अवध का जो नवाब था, इन लोगों का भी जो प्रतिष्ठा था, ये प्रतिष्ठा खत्म हो गया। पहले तो अंग्रेज बंगाल तक ही सीमित था, लेकिन उसके साथ साथ क्या हुआ, ये जो बक्सर के युद्ध के बाद जब अवध का नवाब और मुगल सम्राट हार गए तो अंग्रेज ने उत्तर भारत की भी राजनीति पर हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया था। साथ ही साथ कोई ऐसा उस टाइम पर अंग्रेजों को टक्कर देने वाला शासक नहीं था उस टाइम, इसलिए अंग्रेजों का पूरा का पूरा शासन व्यवस्था उन लोगों के हाथों में मिल गया और भारत का गुलामी की दास्तां शुरू हुआ। ठीक है, अब उनकी सत्ता को चुनौती देने वाला कोई शक्ति नहीं बचा। इलाहाबाद की संधि, दोस्तों ये बक्सर युद्ध के बाद ये संधि हुआ था, इलाहाबाद की संधि। दोस्तों हंड्रेड परसेंट आपका ये सवाल ऑब्जेक्टिव में पूछेगा, ध्यान दीजिएगा। आपका ऑब्जेक्टिव में सवाल पूछेगा कि इलाहाबाद की संधि किस युद्ध के पश्चात हुआ था। आपको कंफ्यूजन होगा पलासी का युद्ध और बक्सर का युद्ध। दोस्तों डेट से ही कंफ्यूजन दूर होगा। सत्रह सौ चौंसठ में आपका हुआ था बक्सर का युद्ध, तो उसके एक बाद पश्चात तो कौन सा युद्ध होगा, बक्सर का ही युद्ध का ये होगा, संधि होगा। ठीक है, और ये तो हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। ठीक है, याद रखना है पूरा का पूरा, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम लोग देखते हैं इलाहाबाद की संधि संधि सत्रह सौ पैंसठ के अनुसार शुजाउद्दौला ने आराम शाह को इलाहाबाद तथा कारा के जिला दिए। यानी जो अवध के नवाब था शुजाउद्दौला, वो मुगल शासक को इलाहाबाद और कारा नामक दो जिला दिया। ठीक है, किस लिए दिया? वो ये जो ट्रीटी हुआ था, संधि हुआ था, इलाहाबाद की संधि, संधि के अनुसार उनको देना था। दोस्तों इस संधि के पीछे भी अंग्रेजों का ही हाथ था। क्या हुआ, हर्जाने के रूप में पचास लाख रुपया कंपनी को देना स्वीकार किया किसने, शुजाउद्दौला ने। ठीक है, हार भी जाते हैं, उसके बाद इतना मोटी रकम अंग्रेजों को भी देते हैं। ठीक है, साथ ही अंग्रेजों सेना की खर्चा खर्च देने को तैयार हुआ। यानी ये तो हार तो गए ही था, साथ ही साथ क्या हुआ, उन्होंने अंग्रेजों का जो खर्चा होगा, सैन्य खर्चा, वो भी देने के लिए रेडी हुआ। पाँच लाख रुपया भी दिया और सैन्य खर्चा भी दिया और इलाहाबाद और कारा नामक दो जिला भी मुगल सम्राट को दिया। ठीक है, शाह आलम ने इन जिलों के बदले बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी कंपनी को सौंप दी। यानी ये जो दो गो जिला था, ठीक है, ये दो गो जिला किनसे लिया, अवध के शासक से लिया है ना, और इसके बदले में ये मतलब ये जो लिया अवध के शासक से, उसके बदले में ये सब की जागीरदारी अंग्रेजों को प्राप्त हुआ। यानी देखा जाए तो फायदा किनका हुआ, फायदा हुआ अंग्रेज का और मुगल शासक का। शुजाउद्दौला का लॉस हुआ, क्योंकि शुजाउद्दौला को क्या करना पड़ा, शुजाउद्दौला को आपका पचास लाख रुपया भी देना पड़ा अंग्रेज को, ये सब का दीवानी भी प्राप्त हुआ, इन इन दो को जिला को भी देना पड़ा। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं दोस्तों, को सौंप दी। अब कंपनी के पेंशन पेंशन भोक्ता बन गया, यानी जो दो गो नवाब थे, अवध के नवाब और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय, अब वो राजनीति पे दखलंदाजी नहीं करेगा। वो अब मात्र क्या हो गया, अब पेंशन उपभोगी हो गया, यानी अंग्रेजों के पेंशन पे ही वो लोग अब जिंदा रहेंगे, यानी राजनीति में अब वो दखलंदाजी नहीं करेंगे, ठीक है। पेंशन उपभोक्ता बनकर रह गए। इस प्रकार बंगाल और अवध के नवाब तथा मुगल सम्राट शाह आलम भी अंग्रेज के दया के पात्र बन गए। बक्सर की युद्ध ने बक्सर की युद्ध ने अंत में कंपनी के शासन की बेड़ियां को बंगाल पर जकड़ दिया। यानी बक्सर का जो युद्ध हुआ था वो युद्ध के परिणाम स्वरूप क्या हुआ, ये जो शासन की जो बेड़ियां थी वो बंगाल पे जकड़ा गया, क्योंकि बंगाल पर अधिकार तो अंग्रेजों का हो गया। और अंग्रेज क्या करेंगे, अपनी इच्छा अनुसार बंगाल में अपना शासन व्यवस्था का संचालन करेंगे, व्यापार में खूब लूटेंगे। तो क्या हुआ, इससे बंगाल जकड़ गया अंग्रेजों के बेड़ियों में, ठीक है। इसके महत्व पर प्रकाश डालते हुए अल्फ्रेड लॉयल ने लिखा है। दोस्तों ये अल्फ्रेड लॉयल कौन था, ये एक इतिहासकार था, उनका एक कोटेशन है। दोस्तों कोटेशन लिखेंगे तो इम्पोर्टेंट आपको बहुत अच्छा मार्क्स मिलेगा, ठीक है। बक्सर के युद्ध के दीर्घकालिक तथा गुणिक परिणाम बहुत ही महत्वपूर्ण थे। अंग्रेजों की विजय के कारण मुगल सम्राट अंग्रेजों से मिल गया, वजीर भयभीत हो गया तथा कंपनी की सेना गंगा पार बनारस और इलाहाबाद पहुंच गए। यानी इनका जो मानना था कि जो ये जो बक्सर का युद्ध का जो निर्णय हुआ वो बहुत ही दीर्घकालिक हुआ, बनी बहुत ही लंबा हुआ, ठीक है। इससे क्या परिणाम देखने को मिला, इससे परिणाम यह देखने को मिला जो भी ये था, मतलब जो उस टाइम का शासक हुआ करता था अवध के नवाब और मुगल सम्राट, उनका तो शक्ति खत्म हो गया। साथ ही साथ अंग्रेजों का ये विजय से <clears throat> उनका जो क्षेत्र था वो गंगा नदी से पार होके बनारस और इलाहाबाद तक पहुंच गया, ठीक है। मतलब उनका जो विस्तार था अपना साम्राज्य का वो और भी ज़्यादा फैल गया। इसके कारण बंगाल के उत्तरी पश्चिमी प्रदेश में प्रदेशों से उनका संबंध हुआ। उससे पहली बार एक नवीन उन्नत तथापि प्रभुत्वमय संबंधों में स्थापित कर सके। यानी ये जो एरिया था, एरिया के साथ साथ जो बाहर का जो एरिया संधि के पश्चात प्राप्त हुआ, उसके साथ उनका जो एरिया था उनके साथ और उन वो वहाँ के जो नागरिक के साथ एक संबंध स्थापित हो पाया अंग्रेजों का। और कैसा संबंध था वो आप लोग भली भांति जानते हैं कि अंग्रेजों का संबंध कैसे रहा होगा, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं मेलिनसन ने तो यहाँ तक कहते हैं कि विजय से न केवल बांग्ला बंगाल ही मिला, न केवल इसने अंग्रेजों की सीमा इलाहाबाद तक पहुँचा दी, अपितु इससे अवध के शासक विजय शक्ति के कृतज्ञपूर्ण निर्भरता विश्वास के बंधन से बंध गए। यानी क्या हुआ, जो मेल्सन थे उनका मानना था कि ये विजय ना सिर्फ बंगाल का विजय था, अपितु ये इलाहाबाद का ही विजय था। इससे क्या हुआ, इलाहाबाद अंग्रेजों के हाथ में आ गया और उसके साथ साथ जो अवध के शासक था उनका उनको अंग्रेजों के प्रति डिपेंडेंट बना दिया गया। यानी अगर कोई अवध के नवाब के, के विरुद्ध कोई अगर युद्ध करता है तो आप डिपेंड अंग्रेजों के प्रति रहना पड़ेगा, क्योंकि उनका सेना को भी समाप्त कर दिया गया है, जिसने आने वाले चौरानवे वर्ष तक उनकी मित्रताओं को का मित्र तथा शत्रुओं को शत्रु शत्रु बनाए रखा, यानी ये संधि की वजह से, ठीक है। यह कंपनियों की बहुत बड़ी उपलब्धि थी, यानी ये जो परिणाम था ये कंपनी के लिए बहुत बड़ा उपलब्धि था। इतिहासकार ताराचांद के अनुसार पलासी ने सत्ता का हस्तांतरण किया था, यानी जो पलासी का युद्ध था, अब ये ताराचांद इतिहासकार भी कहते हैं, मतलब कोटेशन दे रहे हैं कि ये कितना बड़ा अचीवमेंट था अंग्रेजों का पलासी युद्ध का परिणाम, कि जो पलासी का युद्ध था वो मात्र जो सत्ता का हस्तांतरण हुआ था, यानी जो पलासी का युद्ध में लड़ा गया था युद्ध, उससे पहले बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला वहाँ पर शासन कर रहा था। तो जब पलासी का युद्ध का परिणाम जब आया था, उससे क्या हुआ कि शासन का वास्तविक संचालक अंग्रेज बन गए थे, क्योंकि उनका जो रिप्रेजेंटेटर था यानी जो शासक था वो वो कठपुतली मात्र था। तो इससे क्या हुआ, मतलब जो पलासी का युद्ध था वो मात्र सत्ता का हस्तांतरण हुआ था, लेकिन जो पल बक्सर का युद्ध का परिणाम जब आया, इससे क्या हुआ, पूरा का पूरा शासन व्यवस्था अंग्रेजों के हाथों में आ गया, ठीक है। परंतु सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में बक्सर का युद्ध ने अधिकारों का सृजन किया, यानी उससे जो सत्ता का पहले हस्तांतरण हुआ था, अब वो क्या हुआ था, पूरा अधिकार ही अंग्रेजों के हाथों में आ गया। कंपनी के इतिहास में वैधानिक आर्थिक व्यापार का युग समाप्त हो गया, यानी जो व्यापार का युग चल रहा था, यानी टैक्स दे करके, चोरी छुपे व्यापार करके और बहुत सारे एलिगेशन के साथ व्यापार कर रहा था, वो अब ख़त्म हो गया। अब वो पूरा फ्रीली ट्रेड कर पाएंगे, फ्रीली व्यापार कर पाएंगे, और क्योंकि पूरा का पूरा तो शासन व्यवस्था अंग्रेजों के हाथ में आ गया। अतः राजनीतिक सत्ता का अंतर्गत राजकीय राजस्व के साथ व्यापार का भी युग प्रारंभ हुआ। यानी अब क्या हुआ, अंग्रेजों का इस बक्सर युद्ध के परिणाम के स्वरूप उनका तो व्यापार तो पूरा पूरी भारत के लिए खुल गया, साथ ही साथ भारत का राजस्व व्यवस्था भी उनके हाथों में आ गया। अब ना सिर्फ वो व्यापार से पैसा कमाएंगे और भारत का राजस्व भी वो लूटेंगे, ठीक है। तो ये दोस्तों हम लोग को देखने को मिला बक्सर युद्ध के परिणाम। आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। दोस्तों ये शॉर्ट टाइप क्वेश्चन के लिए था। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।